नमस्कार, DD News के इस खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ रितु वर्मा। भारत का हथकरघा क्षेत्र, या यूँ कहें ये ताना बाना, भारत की विविध और समृद्ध विरासत का प्रतीक है। प्राचीन काल से लेकर भारत के गुलामी के संघर्ष और अब आधुनिक भारत में हथकरघा वस्त्र उद्योग का की धुरी रहा है और इस धुरी के इर्द गिर्द कई ऐसे एक तरह से प्रयोग किए गए जो बुनकरों के उत्थान से जुड़े रहे। आज हथकरघा दिवस पर भी, यानी कि handloom दिवस, जिसकी शुरुआत मोदी सरकार ने 2015 7 अगस्त से की है, तकरीबन तकरीबन 10 साल पूरे होने वाले हैं। किस तरह से इस 10 साल में बुनकरों की स्थितियों को बदला गया है, उनके वो किस तरह से नई तकनीक के साथ जोड़ा गया है। 10 साल के सफर में अगर हम भारत के handloom की बात करें तो क्या बड़े परिवर्तन हुए हैं, इस पर विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ आज जुड़ रहे हैं केंद्रीय कपड़ा मंत्री Giriraj Singh जी। गिरिराज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है DD News में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको रितु जी।
आपने ये जब पदभार संभाला 2024 में कपड़ा मंत्रालय का, तो आपका पहला जो एक तरह से मीडिया को एक जवाब था वो ये था कि आपका सबसे बड़ा फोकस रहेगा इस क्षेत्र में रोजगार सृजन के लिए। शुरुआत इसी से करते हैं, क्या बड़े फोकस इस मंत्रालय के साथ आपके?
देखिए, वस्त्र मंत्रालय कृषि के बाद सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला क्षेत्र है और इसके कई वर्टिकल हैं। जो हमारा नेचुरल फाइबर है, किसान कप, कपास उगाते, जीनिंग होता, स्पिनिंग होता, कपड़े बनते, गारमेंट बनते। एक करोड़ रुपया गारमेंट के सेक्टर में लगता तो सत्तर लोगों को रोजगार देता। तो ये चैन है। दूसरा वर्टिकल है हमारा handloom, जो दो हज-, दो हजार पंद्रह नहीं, उन्नीस सौ पांच में जब स्वदेशी आंदोलन सात अगस्त को शुरू हुआ, जिसमें गांधी ने चर-, मैनचेस्टर के कपड़े को बहिष्कार किया, जलाया और चरखे को कपड़े का मॉडल बनाया। चरखे से सूता कटता, handloom से कपड़ा बनता। लेकिन चरखा और गांधी तो खादी के नाम पर चिपक गए। उस समय गांधी जी ने handloom को भी उसी तरह लिया। लेकिन मैं मुझे दुख है, उस समय के तात्कालीन प्रधानमंत्री नेहरू जी की सोच शायद गांव गरीब किसान तक नहीं पहुंचा था। अगर पहुंचा होता तो handloom पूरे दुनिया में हम 90% हिस्सेदारी रखते हैं। आज एक निश प्रोडक्ट है। नरेंद्र मोदी को मैं धन्यवाद दूंगा, गरीब का बेटा, उसने गरीबों के पीड़ा को समझा। पहले आज 35 लाख परिवार हैं, पहले मैं मानता हूं कि पैंतीस उन्नीस सत्तर लाख होंगे। धीरे धीरे उनका ध्यान लोगों ने नहीं दिया तो उनके बच्चे छोड़ते चले गए। लेकिन नरेंद्र मोदी ने handloom दिवस 7 अगस्त को मना करके बुनकरों के जीवन में एक नई रोशनी लाने का काम।
7 अगस्त को handloom दिवस मना रहे हैं, लेकिन जो बड़ी चिंताएं थी उन चिंताओं को हम कितना दूर कर पाए हैं? मसलन बुनकर, क्योंकि एक परंपरागत ये कला है तो पीढ़ियां जुड़ी रहें, पीढ़ियों से ये काम आ रहा है, आने वाली पीढ़ियां भी उसमें अपना रोजगार समझे, उनको आमदनी ज्यादा हो, और किस तरह से टेक्नोलॉजी के इस दौर में वो अपने आप को तकनीक के साथ जोड़ें। तो इन तमाम क्षेत्रों में इस 10 साल में क्योंकि कई ऐसे प्रयास किए गए हैं, उसमें आप किस तरह का बड़ा परिवर्तन देख रहे हैं?
देखिए, handloom के सेक्टर में बुनकर के बच्चों को हम I I H T, Indian Institute of Handloom Textile, उसमें मुफ्त की डिप्लोमा और डिग्री की पढ़ाई कराते हैं, ज्ञान देते हैं, डिग्री देते हैं। फिर वहां से वो निफ्ट जाते हैं। वहां हमने टेक्नोलॉजी को अपनाया है। जो पिट लूम था, जो गड्ढे में लोग बैठते थे, अब मैं धीरे-धीरे उनकी डिजाइन बदल दिया हूं। वही नहीं, जकाट ले आया हूं। वही नहीं, टेक्नोलॉजी भी ले आया हूं, यानी कंप्यूटर पर डिजाइन बनाओ, जकाट में सेट करो। ये अब नए बच्चे बुनकर परिवार के बच्चे जब ये टेक्नोलॉजी को साथ लेते हैं तो फिर मार्केट निफ्ट के साथ हमने डिजाइन और फास्ट फैशन को जोड़ने का काम किया है। और मे, मेरे मन में एक कल्पना है जो कर रहा हूं, 9 नए क्लस्टर को, जिसमें हम एंटरप्रेन्योर को उनके साथ जोड़ रहा हूं कि हमारे बुनकर भाई को अगर पैथनिक साड़ी बनवाए तो पैथनिक साड़ी अगर ट्रेडिशनल तरीके से बनेंगे तो लाख दो लाख तो हमारे बुनकर भाइयों को मिलना चाहिए। अब बाजार में उसके 3 लाख 5 लाख कीमत होंगे। तो हम अब कपास से धागे और धागे से handloom होते हुए फैशन तक और मार्केट तक। हमने इसमें विदेश में भी मार्केट के लिए इनको ले जाने का प्रोग्राम करते हैं, यहाँ भी बाजार लगाते हैं, यहाँ भी उन्हें स्पेस देते हैं। और वही नहीं, हम समर्थ एक योजना है जिसमें हम उन्हें ट्रेनिंग भी देते हैं। जब ट्रेनिंग देते हैं, टेक्नोलॉजी देते हैं, डिजाइन सिखाते हैं, फैशन सिखाते हैं, मार्केट सिखाते हैं, ई मार्केट से भी हमने लगभग डेढ़ लाख बुनकरों को जोड़ा है। और मुझे पूरा विश्वास है कि नरेंद्र मोदी का जो सपना है, उस सपने को ये मंत्रालय पूरा करने में सफल होगा।
जी गिरिराज जी, ये मूल रूप से अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर माना जाता है। एमएसएमई मतलब छोटे मध्यम जो तमाम उद्योग हैं उनको बढ़ावा दिया जा रहा है। किस तरह से इसको एक ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर की शक्ल दी जा सके, क्योंकि उसमें फिर बुनकरों को सीधे फायदे होंगे।
देखिए, सीधा है, मैंने आपको कहा कि पहले भी क्लस्टर बने हुए हैं, हम अभी बड़े क्लस्टर को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर में ला रहे हैं। ऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब है एक एक क्लस्टर में दस हजार बुनकर हैं। तो दस हजार जब बुनकर होते हैं, जब उनको क्लस्टर में जोड़ते हैं तो वो ऑर्गेनाइज हो जाता है। अगर उनके प्रोडक्ट को बायबैक करने वाला पहले तैयार हो जाए तो स्वाभाविक है वो जो एंटरप्रेन्योर होगा वही डिजाइन देगा, वही डिमांड देगा और वही बाय करेगा। जब इस सेक्टर इस ढंग से हम डिजाइन कर रहे हैं, उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं, सपोर्ट सब तरह से कर रहे हैं, मार्केट सपोर्ट कर रहे हैं, विदेश तक ले जा रहे हैं, देश के अंदर में बाजार लगाते वहां मदद करते, और इन सब के साथ साथ उनको मुद्रा लोन भी दिला रहे हैं।
तो जहां एक तरफ फायदा होगा मार्केट से जुड़ने का, हालांकि जेम बनाया गया है, जेम पोर्टल से भी एक बड़ी संख्या में बुनकर जुड़े हैं, तो उसका किस तरह का आप असर देख रहे हैं?
सीधा फायदा है जो मैंने कहा, दो रुपये का माल उदाहरण के लिए, दो रुपया में तो आजकल सूता भी नहीं मिलेगा, लेकिन हम उदाहरण के लिए अगर दो रुपये की कीमत से बना हुआ चीज दस रुपया में कोई एंटरप्रेन्योर जाकर के बाजार करता हो तो वो दस रुपया का सीधा शेयर होल्डर हमारे बुनकर भाई होंगे। ये एक सिस्टम को व्यवस्थित कर रहा हूँ।
गिरिराज जी, इस पूरे क्षेत्र में, बुनकर handloom क्षेत्र में महिलाएँ बड़ी संख्या में जुड़ी हुई हैं और महिलाओं के सशक्तिकरण का भी एक बड़ा स्तंभ है ये। किस तरह से आप देखते हैं महिलाओं की भागीदारी को हम बढ़ाएँ भी और साथ ही साथ उनको भी टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ें, क्योंकि जिन ट्रेनिंग्स की आप बात कर रहे हैं, ये ट्रेनिंग निफ्ट में ले जाके बच्चों को देना और उनको आगे बढ़ाना, लेकिन जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की तरह से काम कर रहे हैं उनको किस तरह से जोड़ा जा रहा है?
देखिए, मेरा आपसे निवेदन होगा कि गाँव की महिलाओं को आप अंडरमाइन ना करें। मैं पहले ग्रामीण विकास मंत्री था, उसमें 10 करोड़ घरों तक हम सेल्फ हेल्प ग्रुप को ले गए। वो टेक्नोलॉजी से जुड़ती है, आईटी सेक्टर से जुड़ती है। तो धीरे धीरे इसमें 70 प्रतिशत से अधिक महिलाएँ ही हैं। अगर handloom सेक्टर को लेंगी तो वीमेन लेड इकोनॉमी है ये इंडस्ट्री। केवल इसे जो मैंने कहा ऑर्गेनाइज करना, और जिस दिन महिलाओं के पास, मेरा लक्ष्य है मिनिमम कोई वीमेन इसमें काम कर रही हैं तो पंद्रह हजार रुपया इनके हाथ में कैसे आ जाए, इसकी चिंता, और ये कोई बड़ी चीज नहीं है। अब आप सिल्क की साड़ी पहनी है, हमारी बहन बनाती है, पति के साथ मिलके बनाती है। अगर इसे हम बी टू बी मार्केट होगा तो हमारी बहन को ताकत मिल जाएगी, बुनकर बहनों को ताकत मिलेगी, सेल्फ हेल्प ग्रुप में बनाएँगे। मेरा तो अब धीरे धीरे लक्ष्य है कि इन महिलाओं को गारमेंट तक ले जाएँ। जो सिल्क के कपड़े बनते हैं, बना करके वो थान मार्केट पे चले जाते हैं, नहीं, अब वैल्यू एड करके लड़कियों का कुर्ता अगर तसर का बने तो उस पर एम्ब्रॉयडरी भी की जाए तो वो निफ्ट के बच्चों के साथ सीख करके ये काम भी उनके गाँव में हो। ये मेरा लक्ष्य है।
एंटरप्रेन्योरशिप के साथ कैसे हम बुनकर समाज की महिलाओं को जोड़ रहे हैं, क्योंकि अभी भी ये पूरी जो एक तरह से आर्थिकी अगर हम बात करें बुनकर समाज की, तो वो महिलाओं के इर्द गिर्द है, तो इसको और मजबूत कैसे किया जा रहा है?
देखिए, महिलाओं में बड़ी क्षमता है और केवल फिनेंशियल मैनेजमेंट में ही नहीं, मैं कोई बात नहीं बना रहा हूँ। हमारी दादी खप छप्पर में पैसा नुका के छुपा के रखती थी बुरे दिनों में, तो फिनेंशियल मैनेजमेंट जानती है। जब ये फिनेंशियल मैनेजमेंट जानती है, जब इनको हम निफ्ट का ट्रेनिंग दिलाएँगे और दिला रहा हूं दूसरे रूप में ट्रेनिंग। अभी देखिए समर्थ से इनको ट्रेनिंग दिला रहा हूं, साढ़े तीन लाख को ट्रेनिंग दिया है। जब ट्रेनिंग सीखती हैं तो टेक्नोलॉजी से जोड़ता हूं, टेक्नोलॉजी से जब जोड़ता हूं तो उसके वैल्यू एडिशन से जोड़ता हूं, वैल्यू एडिशन इन सब चीज के लिए पैसा चाहिए, मुद्रा लोन से जोड़ता हूं। जब ये सारे चीज जब इनके हाथ में आ जाता है तो ये एक एंटरप्रेन्योर की भूमिका में आ जाती हैं। चाहे जैम पोर्टल पर जाएं, चाहे किसी और पोर्टल पर जाएं, केवल इनको एक बार एक्सपोजर मिलना चाहिए। मैंने तो यही अनुभव किया है ग्राउंड लेवल पे जाकर के, महिलाओं से बात करके। मैं मंत्री के नाते नहीं, मैं एक एक्टिविस्ट के नाते, और मुझे पूरा विश्वास है कि ये पहले भी मैंने कहा कि वीमेन लेड इकोनॉमी होगा। मैं आज आपको कह रहा हूं कि दुनिया सस्टेनेबिलिटी पे जा रहा है। आज यूरोप में जो लोग कपड़े ले जा रहे हैं, पूछता है इसका बताओ कहां से कपड़ा आया, कौन बनाया, ये कौन से कपास थे। उसी तरह से जब ये करेगा, इनके कपड़े पर क्यूआर कोड रहेगा, जब हमारी दीदियों के द्वारा बनते हुए दिखाएगा, जब दिखाएगा कि जीरो कार्बन फुटप्रिंट है handloom में, तो मार्केट होगा। लेस वाटर फुटप्रिंट है तो लोग इसको चाहेंगे, क्योंकि स्किन फ्रेंडली ये टेक्स, ये कपड़े हैं। तो आज सिंथेटिक लोग पहनते हैं, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, वो जरूरत भी है, लेकिन एक निश मार्केट है जो लोग रात को सोने के लिए अपने बेड पर बेडशीट भी कपड़े कॉटन का लेना चाहते हैं। अब मैं handloom को वहां तक ले जाने की तैयारी कर रहा हूं।
प्राचीन काल में भी चीन, मिस्र तक भारत का हथकरघा यानी कि handloom की पहुंच थी। ऐसे में जब आप इंटरनेशनल मार्केट की बात कर रहे हैं तो उस प्रतिस्पर्धा में, उस कॉम्पिटिटिवनेस में आप कैसे भारत के बुनकरों को ट्रेन करेंगे, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है।
नहीं, चैलेंज बहुत नहीं है, केवल आप एक्सपोजर दें, उसको दिशा दिखाएं। आपने कहा सचमुच में प्राचीन भारत में अंग्रेजों ने हमारे साथ धोखा क्या दिया। अंग्रेज अपने बल के, वो मैनचेस्टर के कपड़े का बाजार बना, बनाना चाहते थे। आज भी बंगाल के अंदर आज भी हमारे देश के बुनकर भाई मसलिन के कपड़े बनाते हैं जो अंगूठी से निकल के वो पास करता है इतने 50 इंची के विड्थ को। तो आज भी हम पूरे दुनिया में 3000 वर्ष पहले से ये टेक्नोलॉजी हमारे पास है और आज मैं उसी को पुनर्जीवित करने का, हमारे जो डिजाइन है, वो जो हेरिटेज हमारे हैं, हर राज्य के अपने अपने डिजाइन हैं, उन डिजाइनों को फिर लाना, जब विदेशी देखते हैं उन डिजाइन को तो उन्हें आश्चर्य होता है। तो मेरे पास सब कुछ है, हमारे पास हेरिटेज डिजाइन है, मेरे पास टेक्नोलॉजी है। प्रधानमंत्री ने कहा था विरासत के साथ विकास, उन्होंने कहा केवल विकास नहीं, विरासत के साथ। ये handloom हमारे 3000 वर्ष पुराने विरासत की कमाई है और ये मैं इसको वहां तक ले जाने का काम करूं।
किस तरह से टेक्सटाइल पार्क्स जो पीएम मित्रा के तहत होने, तैयार होने हैं, वो इस यात्रा में मदद करने जा रहे हैं और बुनकरों को निजी तौर पे भी, मतलब
देखिए, मैंने पहले ही आपसे कहा कि हमारे टेक्सटाइल सेक्टर में 4 वर्टिकल हैं, एक पावर लूम है, एक handloom है, एक नेचुरल फाइबर है, एक मेड मैन फैब्रिक है जिसे सिंथेटिक कहते, और एक टेक्निकल टेक्सटाइल है। आज देश के अंदर में एग्रीकल्चर के बाद सबसे ज्यादा रोजगार है, 4.6 करोड़ अभी रोजगार है। हम इसको 24-25 में 5 करोड़ तक पहुंचाएंगे, लेकिन 2030 तक हम 3 करोड़ और ऐड करेंगे रोजगार को। और जब ये रोजगार को ऐड करेंगे तो हमारे सामने चुनौती भी आएगा। हम कपास के प्रोडक्शन को भी अब एग्रीकल्चर के साथ मिलकर के नए पैटर्न पर, अभी कोल्हापुर अकोला डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र में, वहां लगभग 3000 हेक्टर में हम नए डिजाइन से अभी पूरे दुनिया में सबसे कम प्रोडक्शन पर हेक्टर मेरा है। इसीलिए मैं 2000 केजी तक ले जाने का लक्ष्य रखता हूं। अभी 450 केजी है। एक तरफ प्रोडक्शन पर काम कर रहा हूं, दूसरे तरफ चैन इको फ्रेंडली, उसी में पीएम मित्रा है। पीएम मित्रा मिनिमम 1000 हेक्टर का वो टेक्सटाइल पार्क होगा, उसमें एंड टू एंड सोल्यूशन होगा। कॉटन बेल होगा, जिनिंग अलग होगा, कॉटन बेल होगा, उससे वहीं स्पिनिंग होगी, वहीं वीविंग होगा, वहीं प्रोसेसिंग होगा और वहीं गारमेंट्स बनेंगे। जब ये होंगे तो वो एक हम दुनिया में भी कंपीट कर पाएँगे। अभी आप देखें, तिरुपुर गारमेंट्स बनते, कपड़े कहीं और से लेते, डाई कहीं और कराते, हम सबको सम्मिलित कर रहे हैं। एक नया मॉडल पीएम के नेतृत्व में प्रधानमंत्री जी ने कहा इकोसिस्टम लाओ। और पिछले साल भारत टेक हमने किया था, इस बार भी फरवरी में भारत टेक करेंगे, विदेशी बायर को भी यहाँ लाएँगे। अभी तीन बिलियन डॉलर हमारा एफडीआई हुआ है लगभग, जिसे हम 12 से 15 बिलियन डॉलर पर 30 तक ले जाने का लक्ष्य है। जब पैसे आते हैं बाहर से तो रोजगार भी आते हैं। और हम तो एक ऐसे देश में हैं जहाँ हर साल एक ऑस्ट्रेलिया पैदा करते हैं, हमें उनके लिए भी पहले कपड़ा बनाने की जरूरत है। तो हमारे लिए बड़े ऑप्शन हैं, एक्सपोर्ट भी है, डोमेस्टिक भी है। इसलिए मेरे लिए कोई और कॉटन का प्रोडक्शन भी दुगना कर रहे हैं हम, सिंथेटिक के लिए भी, उसके प्रोडक्शन के लिए भी इन्वेस्टर से बात कर रहे हैं। वही नहीं, प्रधानमंत्री भले आप चार हजार सात सौ सत्रह करोड़ रुपए का बजट देख रही हैं, लेकिन दस हजार करोड़ का पीएलआई स्कीम है। उसके बाद हमें पंद्रह सौ करोड़ ये जो टेक्निकल टेक्सटाइल है इसके आर एन डी इनोवेशन के लिए दिया है। ये सेक्टर अब चौदह के पहले नहीं था ये सेक्टर, अब इसके बारह वर्टिकल हैं। और ये सबसे बड़ा इसमें जो कठिन है वो है कार्बन फाइबर, जिससे एरो स्पेस में भी जरूरत पड़ता, मिसाइल में भी जरूरत पड़ता। अभी हम बाहर से लाते हैं, आपको विश्वास दिलाते हैं 2025 तक हम यहाँ पैदा करेंगे।
गिरिराज जी, आपने भी जिक्र करा, कृषि के बाद सबसे बड़ा अगर कोई क्षेत्र है जो रोजगार देता है तो वो handloom है, कपड़ा क्षेत्र है। इसमें रोजगार सृजन की भी आपने बात की है। अभी तक ये देखा गया कि बुनकर समाज से भी राजनीतिक पार्टियाँ कई तरह के वादे करती रही हैं, चुनावों में कई तरह का इस्तेमाल होता रहा है, लेकिन इस 10 सालों में क्या आपको लगता है जो टारगेट मोदी सरकार ने अपने रखे थे बुनकर समाज को लेकर, उसमें आप किस हद तक अपने आप को कामयाब मानते हैं? और अगर 5 ऐसी बड़ी बातें मैं पूछूँ जो अगले 5 साल में आप बुनकर समाज को देने वाले हैं।
देखिए, सर्वप्रथम बुनकर समाज का हम सोशल सिक्योरिटी का पूरा ध्यान रखे हुए हैं मोदी सरकार ने। मोदी जी ने उन्हें केवल बीमा से उनको बीमित नहीं किया है, उनके पारिवारिक सुरक्षा को भी देख रहे हैं, उनके बच्चों की पढ़ाई की भी चिंता कर रहे हैं, उनको डिप्लोमा और डिग्री का मुफ्त ट्रेनिंग भी दे रहे हैं और जो बुनकर होते हमारी बहन और भाई, उनके बने हुए कपड़ों को विदेश तक मार्केट दे रहे हैं, दे रहे हैं। ये मोदी ने किया, ये पहले नहीं था। और अभी नौ क्लस्टर जो आपको कहा दस दस हजार बुनकरों का, उसमें 200 करोड़ रुपया का हम सपोर्ट भी दे रहे हैं मार्केटिंग के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए। तो मुझे लग रहा है कि जिन प्रश्नों को आपने रखा है ये अब दिखने लगे हैं। समय लगता है। मोदी जी ने पहले इनके लिए सोचा, फिर करना शुरू किया, धीरे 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 धीरे। मैं आपको बता सकता हूं कि आने वाले दिन में handloom बढ़ेगा।
अंत में handloom दिवस पर आप देश के बुनकरों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देश के बुनकरों से मैं प्रार्थना करूंगा कि मेरे बुनकर भाई और बहन, जो सत्तर फीसदी बहन हैं, बहनों से कहूंगा कि आप उसमें लगा रहें और आने वाले दिन में आप अपने बच्चों को भी इस हेरिटेज टेक्नोलॉजी कपड़े से, handloom से जोड़ करके रखें। सरकार आपके साथ है और आपकी आमदनी बढ़े इसकी चिंता सरकार का है, विभाग का है। और handloom दिवस पर कोटिशः बधाई।
तो एक लंबे समय से, या यूं कहें आजाद भारत के 75 साल में बुनकर समाज ने जो संघर्ष अकेले किया, अब उस संघर्ष में सरकार भी है और सरकार का कहना है कि इस परंपरागत कला को उन संघर्षों के तहत बुनकर समाज ने जीवित रखा है, उस शान को बरकरार रखने की जिम्मेदारी अब मोदी सरकार ने उठाई है। चाहे वो मार्केट तक पहुंचने की बात हो, पारदर्शिता की बात हो, बिचौलियों को दूर करने की बात हो, आमदनी दुगनी करने की बात हो, या फिर डिजिटल भारत के साथ उस दौड़ में कदम से कदम मिला के बुनकरों के चलने की बात हो, इन तमाम मुद्दों पर विस्तार से बात की Giriraj Singh ने और बताया कि किस तरह से सरकार की प्रतिबद्धता आज भी बुनकरों के साथ लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद गिरिराज जी दूरदर्शन से बात करने के लिए।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।